बांगलादेश में तक्तापलट से भागलपुर के सिल्क कारोबार पर बुरा असर पड़ा है। आपको बता दें कि यहां का कपड़ा व्यवसाय देश में ही नहीं, बलकि विदेशों में भी मशूर है। लेकिन बांगलादेश में हो रहे इन प्रदर्शनों के कारण यह व् पड़ा था। ओवेद उल्लाह अंसारी ने बताया कि जहां से ओर्डर मिला था, वहां से ओर्डर कैंसिल कर दिया गया है। यहां से बांगलादेश में करीब पांच करोड का माल भेजा जा चुका था, जो वहां फंसा हुआ है। इतना ही नहीं, अभी यहां पर पूरे च् पंगलादेश में एंसा छड़ी वी आरक्शन की गोड में से इक पडेक्शन कर रहा है। अशर तो अशर तो ऐसा पड़ा है कि यहां पर जितना भी माल जाता था, भागलपुर का सिल्का आइटम जाता था, उसमें बहुत सारा की जाता है, सर है, मुह आए, कटिया है, तो अब बहुत सारा माल यहां पर रुख रुख रुखा है, वहां पर जितना भी ओर ता हम लोगा सब और पेंडिंग में डाल लिया, अभी माल नहीं बेजना है, तो इस वज़े से अम लोगा काम भी रुखा हुआ है, आज़ी कूश काम नहीं कर सकते हैं, जब पैसा आए कर सब्सक्राइब होता है, यहां पर बहुत सारे और भी बुनकर लोग हैं, जो कि यह काम करते हैं, वहां पर इंडिरेक्ली सब तरह से सप्लाइब होता है, वह तो सही बात है, कि बहुत ज़्यादा वहां पर कंडिशन खराब हो चुए इसको, और हम लोग यही चाहें कि जल स जल वहां पर कंडिशन अच्छा हो, जो भी हो गवर्मेंट बने वहां पर, और फिर से नॉर्मल बिजनरी स्टार्डोर खेड़ी में, मेरा नाम हो है रागिब वहीं रागिब ने बताया, यहां का कपड़ा बांगलादेश में डिजाइन के लिए जाता है, यहां से लिनेन, सिल्क, कटिया सिल्क, तसर तसर, तसर मुंगा, कुर्ता, साड़ी समेत, कई तरह के कपड़े डिजाइन के लिए भीजे जाते हैं, कढ़ाई प्रिंट, बागलपूर के बाजार पर दिया असर पड़ा है, सिल्क कारोबारी पर क्या असर पड़ा है, यहां से आपका जो है, तसर, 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 कटिया, और सिल्क में बहुं सारे आइटम जो जाते थे बागलादेश कॉछ कपड़ा बना के भी देते थे जो कि हम लोग भी देते थे मार्फत में हैं कि इंडारेक्ट में हैं तो हम लोगों को काफी मॉटा मुटी आप मान के चलिए कि रगभाग धाई से तीन क्रोड रुपया पर मंत पंगलादेश भागलपूर जा था भागलपूर का कपड़ काफी लोगों का पैसा फस गया है अभी यहां पर आप देख रहें कि यह मान रोक दिया कि अभी मत बेजना यह तो अभी बंगला जाएगा नहीं तो यहां पर काफी कारिगरों का असर पड़ ला और सब आइटम में बहुत सारे आइटम है जो कि जाते हैं और तो हमको लगता है कि काफी तरक्षी किया और हम पहले तो यहां भागलपूर से ही लुंगी बंगलादेश जाता था अब बंगलादेश से लुंगी आती है और Չस लुझा चैनल लगता कारिगरी चाहि बहुत ज़्यादा डबलप या वंगला देश प्रफिश्ट वागे बाजार पर क्या असर पड़े और तक यह सफ्कीप वने कि नहीं तक बंगलादेश पुरा सरकार नहीं बन जाता है इस्थिर नहीं होता है तब तक कोई भी आदमी नहीं चाहेगा कि वहां जा कि अपना पैसा ब्लॉक करें का पैसा अभी तक ब्लॉक है इसका कं यतों करोड़ का माल तो है ही मिनिमम्म रही से जानकारी alleri बाद आता पता नहीं है ज्यादा ही होसकता कम नहीं होसकता है तो इसे काफी असर पड़ा है काम अप भी सम्श्टित पड़ गया काम你好 का मेरा नाम ही है पाल जानकार ऑदिन बागलपूर के बुनकरों के लिए ये संकट की घड़ी है क्या होगा उनके भविश्य का क्या बांगलादेश के हालात सुधरेंगे और यहां का कपड़ा फिर से बाजारों में चाएगा जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ लोकल 18 के लिए भागलपूर से सत्यम कुमार की रिपोर्ट